Hello everyone, welcome to 9star Academy. आज के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे होंगे UP scholarship के रिगार्डिंग जो भी attendance आप लोगों का चाहिए होता है वो कितना चाहिए, और इस बार थोड़ा सा नियम में बदलाव किया गया है। इस सबका आपके यानी कि स्कॉलरशिप पे क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है उस सबके बारे में डिस्कस कर रहे होंगे। हालांकि देखिए, हर बार UP scholarship की वेबसाइट पे आपको देखने को मिलता है कि 75% क्राइटेरिया आपका क्रॉस होना चाहिए, यानी कि एटलीस्ट 75% attendance आपका कॉलेज या यूनिवर्सिटी में होना चाहिए। ठीक है, वो अभी भी एज इट इज मेंटेन है, ऐसा नहीं है कि उसको चेंज कर दिया गया होगा, वो अभी भी 75% ही है, लेकिन इस बार थोड़ा सा बदलाव किया गया है। अब बदलाव क्या है, बदलाव ये है कि आपका जो attendance होगा इस बार biometric सिस्टम से होगा, यानी कि जो भी biometric मशीन होती है या तो फिंगरप्रिंट से या फिर आपका जो भी फेशियल रिकॉग्नाइजेशन है उसके थ्रू आपका attendance यहाँ पे हो रहा होगा। तो उसके चलते हुए आपको क्या एडवांटेज होने वाला है, क्या डिसएडवांटेज है इसके, वो सारी चीजें आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी और किस तरीके से होने वाला है पूरा मैं मशीन के थ्रू आप लोगों को बताने वाला हूँ, पूरा प्रोसेस किस तरीके से क्या क्या चीजें आप लोगों को करनी रहेंगी। ठीक है, तो इसमें देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बार नोटिस दिखा देता हूँ, जो भी UP scholarship की वेबसाइट पर आपको नोटिस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, देखिए आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, शैक्षिक सत्र में 75% या उससे ऊपर उपस्थित वाले छात्र छात्राओं को शैक्षणिक भत्ता एवं शुल्क प्रतिपूर्ति सुविधा में अनुमन्य होगी। ठीक है, तो इसका क्लियर मतलब ये है सिंपल सा कि आप लोगों को यदि 75% attendance है तभी आप लोग UP scholarship के लिए एलिजिबल होंगे, अदरवाइज आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है। अब दोनों चीजों के लिए बोला गया है शैक्षणिक भत्ता एवं शुल्क प्रतिपूर्ति। अब जो शैक्षणिक भत्ता होता है ये आपका स्कॉलरशिप का अमाउंट होता है, शुल्क प्रतिपूर्ति ये आपका फी रीइंबर्समेंट होता है, यानी कि जो भी आप लोगों ने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में फीस अपना जमा किया हुआ है उसका कुछ अमाउंट 50% 60% जो भी गवर्नमेंट को अच्छा लगता है उतना अमाउंट वो आपका यानी कि रिफंड आ जाता है। क्योंकि कॉलेज वालों के लिए तो एज ए नॉन रिफंडेबल होता है, वो तो आपका पैसा लौटाते नहीं है, लेकिन उसका कुछ अमाउंट गवर्नमेंट आपके पैसे को यानी कि रिफंड कर देती है, वो आपके स्कॉलरशिप की पोर्टल पर यानी कि आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। ठीक है, तो ये चीजें इस बार की गई। 75% हमेशा से रहता था, लेकिन अब जो बदलाव है वो यहाँ से आप लोग देख सकते हो। समस्त शिक्षण संस्थाओं में छात्र छात्रों की प्रतिदिन उपस्थिति की गणना आधार बेस्ड biometric उपस्थिति प्रणाली। ठीक है, तो आप लोगों की जो भी आधार बेस्ड biometric उपस्थिति प्रणाली या फिर फेशियल रिकॉग्निशन प्रणाली, ठीक है, तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि आप लोगों को वहां जाकर के अपनी attendance लगानी होगी मशीन के थ्रू, और यहाँ पे आप लोगों को दोनों बार इन आउट दोनों चीजें करनी रहेंगी, और मैं अभी बताने वाला हूँ आपको इन डिटेल इसके बारे में। ठीक है, भौतिक रूप से कक्षाओं में संचालन होने पर ये चीज भी याद रखना, जब आपका यूनिवर्सिटी या कॉलेज ओपन होगा तभी आपकी attendance होगी, ऐसा नहीं है कि सैटरडे संडे को ऑफ है तब भी आप जा रहे हो कि आपका 75 से कम रह जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तभी वैलिड है जब कॉलेज ओपन है, उसी दिन को ही काउंट किया जाएगा। ठीक है, उसके बाद आप लोगों का जो भी attendance वगैरह हो जाएगा, प्रणाली की व्यवस्था करके प्रत्येक माह।
ठीक है, प्रत्येक माह प्रमाणित उपस्थित को यथावत छात्रवृत्ति पोर्टल पर अपलोड करने का उत्तरदायित्व संस्था का होगा। अब हर महीने यानी कि प्रति मंथ यानी कि एवरी मंथ आप लोगों का जो भी रिकॉर्ड होगा, ठीक है, वो रिकॉर्ड आप लोगों का कॉलेज या यूनिवर्सिटी के थ्रू UP scholarship की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा कि पर्टिकुलर इस मंथ में इस बच्चे की इतनी अटेंडेंस है। अब उसमें कुछ भी ऐसा सिस्टम नहीं रहेगा। पहले क्या होता था, हालांकि इसका कोई आपके लिए खास बेनिफिट नहीं है क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी कॉलेज में अपना जो भी अटेंडेंस है उसको मेंटेन किया हुआ है, लेकिन ये बात आप याद रखना, जो कॉलेज में आपका अटेंडेंस अब तक हुआ है उससे कोई मैटर नहीं करता है। जब आपका ये biometric सिस्टम कॉलेज में इंस्टॉल हो जाएगा, आप लोगों का हो सकता है लग गया होगा काफी जगह पर, कुछ जगह पर अभी काम चल रहा है, ये आपकी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जब biometric सिस्टम वाला मशीन लग जाएगा उस दिन से आपका अटेंडेंस काउंट होगा और हर महीने यानी कि आप लोगों का रिकॉर्ड कॉलेज के थ्रू भेजा जाएगा। आप जो भी आपकी क्लास में अटेंडेंस है उससे इसका कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, डायरेक्ट गवर्नमेंट के पास आपका रिकॉर्ड जाएगा। आपको हर हाल में आप प्रॉक्सी वगैरह भूल जाइए कि अपने फ्रेंड से प्रॉक्सी लगा दिया और वो आपका कॉलेज में तो काम आ ही रहा है और वो उसके बाद आपका यानी कि स्कॉलरशिप में भी जो भी अटेंडेंस है वो काउंट हो जा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। या फिर कुछ बच्चे हैं जो अपने अथॉरिटी वगैरह से रिक्वेस्ट करके या जो भी उनका स्कॉलरशिप का डिपार्टमेंट होता है उनसे रिक्वेस्ट करके अपना क्राइटेरिया पूरा करा लेते हैं, 75% वो करा करके स्कॉलरशिप को ले लेते हैं। लेकिन अब ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि जो भी रिकॉर्ड रहेगा वो एज it is जाएगा, उसमें कॉलेज कुछ नहीं कर सकता है। तो अब आप लोग थोड़ा सा एक्टिव रहिए, सतर्क रहिए इस चीज को लेकर, ठीक है। तो ये चीजें हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप लोगों को ये सब कुछ करना रहेगा और ये जो भी व्यवस्था होगी आप लोगों को कॉलेज में करा दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो। इसमें प्रत्येक छात्र पर होने वाले व्यवहार व प्रत्येक छात्र पर होने वाले व्यवहार का वहन संबंधित शिक्षण संस्थान विश्वविद्यालय द्वारा किया जाएगा। चालू वित्तीय वर्ष से दो वर्षों में चरणबद्ध तरीके से संलग्न प्रविष्टि में निर्धारित विश्वविद्यालय और ऑपरेटिंग एजेंसी से संबंधित शिक्षण संस्थानों में आधार बेस्ड biometric अटेंडेंस प्रणाली की व्यवस्था की जाएगी, ठीक है। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि अब आप लोगों को थोड़ा सा एक्टिव रहना होगा। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये अटेंडेंस वगैरह हो रही होती है। तो देखिए ये किसी भी कॉलेज का मशीन लगा हुआ है, ठीक है, ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है, बच्चे अटेंडेंस यहाँ पे लगा रहे हैं। इस तरीके से आप लोगों को मशीन का जो भी इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये जो भी सिस्टम आप लोगों को देखने को मिल रहा है, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, मैं आधार संख्या का संख्या को धारक पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग। अब ये जो भी सिस्टम है ये ओबीसी वाले बच्चों के लिए लगा हुआ है, हर एक डिपार्टमेंट के लिए यानी कि हर एक कैटेगरी के लिए अलग अलग से सिस्टम लगे हुए होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हो सकता है मल्टीपल मशीन आप लोगों के लिए लगा रखी हो, वो डिपेंड करेगा कि कितने स्टूडेंट वहाँ पे अवेलेबल है। देन उसके बाद आप लोगों को इस सबसे कोई लेना देना नहीं है, जस्ट I confirm पे आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हो, इस पे क्लिक करने के तुरंत बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा, यानी कि ये वाला इस तरीके से पॉपअप आ जाएगा।
तो यहाँ पे आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर डालना है। अब मोबाइल नंबर आप वही डालोगे जो कि आपका आधार नंबर से लिंक हो, ठीक है, क्योंकि आधार बेस्ड आपका biometric है तो उसी वही नंबर आपको यहाँ पे लगाना रहेगा। और उसके बाद जैसे आप इस पर फिंगर पे क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको जो भी सेंसर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको यानी कि जो भी एलईडी लाइट्स है, यानी कि रेड वाली लाइट्स ब्लिंक करने स्टार्ट हो जाएगी, या फिर वो यहाँ पे आपको शो कर रही होगी कि हाँ आप यहाँ पे फिंगर लगा सकते हो। देन यहाँ पे जैसे आप फिंगर लगाते हो उसके बाद थोड़ा सा टाइम लेगा, वो आप लोगों का यहाँ पे इस तरीके से स्कैन करेगा। स्कैन करने के बाद विद इन सेकंड में आप लोगों का इस तरीके से यहाँ पे पॉपअप आ जाएगा लिखा हुआ कि U I D A I authentication successful, ठीक है। जैसे ये आ जाता है आपका काम हो चुका है। अब ये आपको दिन में दो बार करना है। सुबह आपको जाना रहेगा, जैसे सपोज करिए आप लोगों ने आठ नौ दस दस बजे तक कभी भी आपने अटेंडेंस लगा दिया है, ठीक है, टेन ए एम पे आपका अटेंडेंस लग चुका है। देन आप लोगों को अब इसके बीच में फोर आवर्स का गैप देना रहेगा कम से कम, ये ज्यादा भी हो सकता है, तो एटलीस्ट चार घंटे का गैप होना चाहिए। उसके बाद आप लोग चार बजे, छह बजे, छह बजे से पहले पहले कभी भी आप लोग अपना जो भी अटेंडेंस है उसको लॉक कर सकते हो। सपोज करो आप लोगों ने चार बजे अपना जो भी है वो यहाँ पे अगेन दोबारा जाके सेम प्रोसेस करना है, आप लोगों को आई कंफर्म नंबर डालना है, फिंगर पे क्लिक करके जस्ट अपना थंब या कोई भी फिंगर वहाँ पे लगा देना है। जैसे वहाँ पे सक्सेसफुल आ जाता है आपका काम हो चुका है, आपका अटेंडेंस क्लोज हो गया। तो इस तरीके से ये रेगुलर चलता रहेगा। अब ये कब तक चलना है ये आप मान के चलिए लगभग मार्च तक आपकी अटेंडेंस हो रही होंगी, ठीक है। तो ओवरऑल आप लोगों का यही सिस्टम रहेगा। अब जो भी अटेंडेंस यहाँ पे लगेगा वो आपका डायरेक्ट biometric के थ्रू सेव हो जाएगा और हर मंथ आपका हर महीने वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी के थ्रू आप लोगों का जो डेटा है आगे फॉरवर्ड करता रहेगा, ठीक है। तो अब आप लोगों को बिल्कुल एक्टिव रहना है और जो जो भी अटेंडेंस आपके कॉलेज में हो रहा है या हो चुका है उससे इस सबका कोई लेना देना नहीं है। और जो भी आपकी हॉलीडेज रहेंगे जिसमें कॉलेज बंद रहेगा वो आपका काउंट नहीं होगा, उसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। तो इस तरीके से आपको 75% अपना जो भी क्राइटेरिया है उसको मेंटेन रखना होगा। आई होप आप लोगों को जो भी अटेंडेंस से रिलेटेड इश्यूज हैं या जो भी प्रॉब्लम है वो सब कुछ समझ में आ गया होगा। हालांकि इस बार थोड़ा मुश्किल होने वाला है क्योंकि इन चीजों में हो सकता है कि आप लोगों का डेटा कॉलेज वाले टाइम टू टाइम भेज पा रहे हैं, नहीं भेज पा रहे हैं, या फिर आप लोगों का जो भी फिंगरप्रिंट है कभी स्कैन हो जा रहा है, नहीं हो जा रहा है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि अभी स्टार्टिंग फेज में तो बच्चे भूल ही जाते हैं, या तो उन्होंने अपना इन कर दिया, आउट करना भूल गए, या फिर उन्होंने इन ही नहीं किया और शाम को उन्हें याद आ रहा है, शाम को वो अपना चार घंटे कहाँ से मैनेज करेंगे। तो ये सारी चीजें अभी देखने को मिल रही हैं। हालांकि अभी ये सिस्टम ऐसा नहीं है कि ये कोई हाइपोथेटिकल है या होने जाएगा, ऑलरेडी इनबिल्ड हो चुका है काफी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में। तो ओवरऑल आपको सब जगह ये देखने को मिल जाएगा क्योंकि इन्होंने अपने नोटिस में बोल दिया, हर जगह कहानी क्लियर हो चुकी है, ठीक है। बाकी आप लोग थोड़ा सा एक्टिव रहना क्योंकि स्कॉलरशिप का अमाउंट आप मान के चलिए पचास हजार से तो आप लोगों को ज्यादा ही देखने को मिल रहा होता है, तो थोड़ा सा एफर्ट आप लोग करते हो तो डेफिनेटली ये अमाउंट आपको यहाँ पे मिल रहा होता है। इसके अलावा कोई भी डाउट है या फिर जरूरी नहीं है कि biometric के रिगार्डिंग, किसी के भी रिगार्डिंग, किसी भी स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट है आप कमेंट में बता सकते हो। बाकी आप लोगों का UP scholarship के रिगार्डिंग अलग से हम लोगों ने whatsapp group बनाया हुआ है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
कम्युनिटी पोस्ट में भी उसका लिंक ऑलरेडी अवेलेबल है, वहाँ से आप लोग हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। वहाँ पे जितने भी बच्चे हैं, हर एक बच्चा UP scholarship के रिगार्डिंग ही वहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो ओवरऑल आप लोगों की काफ़ी हेल्प हो रही होती है। और बाकी जो भी अपडेट्स हैं, जो भी पीडीएफ हो गया या जो भी चीज़ें मेरे पास होती हैं आप लोगों को बताने लायक, वो सब कुछ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल मिल जाएगा, उनके पीडीएफ्स वगैरह, तो वहाँ पर जाकर भी आप ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी जो भी Instagram या फिर फेसबुक, जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, सबके लिंक आपको ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो वहां जाकर के आप लोग हमसे कनेक्ट हो सकते हो। I hope आप लोगों के जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। और जितने भी बच्चे यहाँ पे फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं या हमारे वीडियोस को देख रहे हैं या रैंडम आपके पास सर्च करते हुए आ गई है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जब तक आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलता है हम लोग आपके साथ कनेक्टेड रहेंगे, और जब तक स्कॉलरशिप नहीं मिलता है हर एक जो भी पॉसिबल हेल्प हमारी तरफ से हो सकती है वो हम लोग आपकी कर रहे होंगे। तो मिलेंगे ऐसे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ।